सभोपदेशक अध्याय साथ सभोपदेशक अध्याय साथ अच्छा नाम अनमोल इत्रसे और मृत्यू का दिन जन्म के दिन से उत्तम है जेवनार के घर जाने से शोकी के घर जाना उत्तम है क्योंकि सब मनुशों के लिए अंतमे मृत्यू का शोक यही है और जो जिवित है वह मन लगा कर इस पर सोचेगा खेद हसी से उत्तम है क्योंकि जब मुह पर शोक चा जाता है तब मन सुधरता है बुद्धिमानों का मन शोक करने वालों की घर की ओर लगा रहता है परंतु मुर्खों का मन आनन्द के घर लगा रहता है मुर्खों के गीच सुनने से बुद्धिमान की घुड की सुनना उत्तम है, क्योंकि मुर्ख की हसी हांडी के नीचे जलते हुए काटों की चरचारहट के समान होती है, यह भी व्यर्थ है निश्च अंधिर में पढ़ने से बुद्धिमान बावला हो जाता है, और घुस लेने से बुद्धी नाश होती है, किसी काम के आरहंब से उसका अंत उत्तम है, और धिरजवन्त पुरुष गर्वी से उत्तम है, अपने मन में उतावली करके नक्रोधित हो, क्योंकि क्रोध हो ही के रधय से आता है, तू न कहना कि इसका क्या कारण है, कि बीति दिन इन से उत्तम थे, क्योंकि यह तू बुद्धिमानी से नहीं पूछता, बुद्धी बपोती के समान है, बरण जीवतों के लिए उससे स्रिष्ट है, क्योंकि बुद्धी आड का काम देती है, रखने वालों की जिवन की रक्षा होती है, परमिश्वर के काम परदृष्टी कर, जिस वस्तु को उसने टेड़ी किया हो, उसे कौन सिधी कर सकता है, सुख के दिन सुख मान, और दुख के दिन सोच, क्योंकि परमिश्वर ने दोनों को एक ही संग रखा है, जिससे मनुष अपने बाद होने वाली किसी बात को न बूज सके, मैंने अपने वेर्थ दिनों में यह सब कुछ देखा है, कोई धर्मी होता है, जो अपने धर्म का काम करते हुए नाश हो जाता है, और दुष्ट बुराई करते हुए देगायू होता है, असे मिधर्मी न बन, और न अप तु अपने समय से पहले क्यों मरे, यह अच्छा है कि तु इस बात को पकड़े रहे, और उस बात पर से ही हाथ न उठाए, क्योंकि जो परमिश्वर का भय मानता है, वह इन सब कठिनायों से पार हो जाएगा, बुद्धी से नगर के दस हाकिमों की अपेक्षा बुद्धि च्छा ही करे, और भूल न करे, फिर, जितनी बाते कही जाए, सब पर कान लगाना, ऐसा न हो कि तु सुने कि तेरा दास तुझी को शाब देता है, क्योंकि तु आप जानता है कि तुने भी बहुत बैर औरों को शाब दिया है, यह सब मैंने बुद्धि से जाच्रिया है, म मैं बुद्धी मान हो जाऊंगा, परंतु यह मुझसे दूर रहा, वह जो दूर और अत्यनत गहिरा है, उसका भेद कौन पा सकता है, मैं अपना मन लगाता हुआ फिरता रहा, कि बुद्धी के विशे में जान लो, उसका भेद जानू, और खोज निकालो, और यह भी जान लो कि दुष्टता नीरी मुर्खता है, और मुर्खता नीरा बावलापन है, और मैंने मुरुत्यू से भी अधिक दुखदाई एक वस्तुपाई, अर्थात वहस्त्री, जिसका मन फंदा और जाल है, और जिसके हाथ हतकडिया है, जिस पुरुष से परमिश्वर प्रसन है, वह उससे बचेगा, परंतु पापी उसका शिकार होगा, देख, उबदेशक कहता है, कि मैंने ग्यान के लिए अलग-अलग बाते मिलाकर जाची, और यह बात निकाली, जिसे मेरा मन अब तक ढून रहा है, परंतु नहीं पाया, अर्थात हजार में से मैंने एक पुरुष को प परंतु मनुष्यों ने बहुत सी युक्तिया निकाली है,